इंडियन राइस एक्सपोर्टर्स फेडरेशन के अध्यक्ष ने कहा है कि पिछले साल के मुकाबले चालू वर्ष 2024 के दौरान भारत से बासमती चावल के निर्यात में पाँच प्रतिशत तक की गिरावट आ सकती है। सेला चावल का निर्यात 90 लाख टन एवं सफ़ेद चावल का शिपमेंट 15 लाख टन के करीब होने की संभावना है। वर्ष 2023 में देश से करीब उनचास लाख टन बासमती चावल का निर्यात हुआ, जो अब तक का दूसरा सबसे ऊंचा स्तर रहा। इसके साथ साथ 75 लाख टन सेला गैर बासमती चावल एवं उनतालीस लाख टन सफ़ेद कच्चे चावल का भी शिपमेंट किया गया था। फेडरेशन के अध्यक्ष के अनुसार पश्चिम एशिया एवं यूरोपीय देशों के लिए सामुद्रिक परिवहन खर्च मिसिंग रेट में बढ़ोतरी होने से भारतीय बासमती चावल का निर्यात प्रभावित होने की संभावना है। इसके कुछ आरंभिक संकेत भी मिल रहे हैं। यूरोप को भेजने के लिए 40 फीट लंबे कंटेनर का किराया भाड़ा 1000 डॉलर से बढ़कर 3000 डॉलर पर पहुंच गया है। लाल सागर के जल मार्ग से आवागमन में बाधा पड़ने के कारण भी भारतीय बासमती चावल के निर्यात शिपमेंट पर प्रतिकूल असर पड़ने की संभावना है। आपूर्ति एवं उपलब्धता में बढ़ोतरी होने तथा कीमतों में आठ से दस रुपये प्रति किलो की गिरावट आने से घरेलू प्रभाग में बासमती चावल की मांग एवं खपत में अच्छी बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। भारत से निर्यात होने वाले पूसा बासमती चावल का भाव नवंबर 2023 में बढ़कर 1550 डॉलर प्रति टन की ऊंचाई पर पहुंच गया या जो अप्रैल 2024 तक आते आते घटकर 1400 डॉलर प्रति टन के करीब रह गया। Bureau report, Market Times TV.